इद के मौके पर उत्री इसराइल बॉर्डर पर हिजबुला के हमलों में अचानक से कमी आ गई थी या यूँ कहें कि उत्री फ्रंट पर हिजबुला लगातार दो दिनों तक शांत बैठा रहा लेकिन इन दो दिनों में उसने अंदर ही अंदर वो कारनामा कर दिखाया जिसके बारे में इसराइल ने कभी सोचा भी नहीं था जी हाँ हिजबुला ने अपने जासूसी ड्रोन को कबजे वाले फिलिस्तीन में भेज कर इसराइल के तमाम खूफिया ठिकानों का भेद इखटा कर लिया जिस से इसराइल में अब हरकम मचा हुआ है हिजबुला का कहना है कि अब उसके पास इसराइली सेना के सबसे एहम ठिकानों की खूफिया जानकारी आ चुकी है लेकिन इस सब के बीच एक बार फिर उत्री इसराइल बॉर्डर हिजबुला के हमलों से दहल उठा है पिछले दो दिनों से जो सन्नाटा यहां पसरा हुआ था अब वो भारी तबाही में तब्दील हो गया है दरासल हिजबुला के लडाकों ने दोपहर करीब 12 बचे आईटिएफ के एक मेरकावा टैंक पर ड्रोन हमला करके उसके पर खच्चे उड़ा दिये हिजबुला का दावा है कि उसने यह हमला हदाब यारीन साइट पर किया है जो एकदम सटीक रहा इसके बाद हिजबुला ने नेवजीव में आईटिएफ की 111 बटालियन की एक पोजिशन पर ड्रोन का एक जथा फायर कर दिया जिसमें इसराइल के कई अधिकारी और जवानों के चपेट में आने की खबर है हिजबुला का ये भी कहना है कि उसका ये हमला एक दम सटीक रहा इस हमले के बाद शाम होते होते करीब 5 बच कर 20 मिनट पर हिजबुला ने दो अलग-अलग हमले किये जो कबजे वाले कफार चौबा हिल्स और जिब्दीन बैरिक में हुए हिजबुला के मताबिक उसने यहां पर अलराम्था चौकी पर रॉकिट और गोला बारूट से हमला किया है और इस हमले को लेकर हिजबुला ने दावा किया कि उसके ये हमले एक दम सटीक रहे इसके बाद हिजबुला ने ये भी दावा किया कि उसके लड़ाकों ने मनारा सेहने चौकी पर पहले तो इसराइली सेहनिकों की करीब से निगरानी की और फिर उनके उपर रॉकेट गोला बारूद बरसाना शुरू कर दिया जिसमें आईडियफ को भारी नुकसान हुआ है और इन हमलों के बीच बेयत हिलेल बैरिक्स पर भी हिजबुला ने शाहिल बटालियन पर कत्यूशा रॉकेट से ताबर तोड हमले कर दिये जिसमें इसराइली सेन निचौकी और आईडियफ के जवानों को भारी नुकसान होने की खबर है लेकिन इन हमलों के बीच आईडियफ को सबसे बड़ा जटका लासान मिलिटरी फैक्टरी में लगा है यहाँ पर हिजबुला ने फलक रॉकेटों से हमला किया है जिसमें इस फैक्टरी को भारी नुकसान होने की बात सामने आई है बड़ी बात यह है कि इस फैक्टरी में इसराइली सेन निवाहनों के लिए विशेश हतियार बनाय जा रहे थे और ऐसे में हिजबुला का इस हतियार फैक्टरी पर हमला करना आईडियफ के लिए एक बहुत बड़ा जट का साबित हो सकता है क्योंकि अगर इस फैक्टरी का ऑप्रेशन प्रभावित होता है तो आईडियफ को हतियारों की सप्लाई भी ठप हो सकती है जिसका सीधा असर युद में नजर आ सकता है झाल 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 झाल